Hello friend, welcome to my YouTube channel. तो आज जो है हम लोग meansuration की क्लास करने वाले हैं। ये meansuration की क्लास आपके Assam rifles के एग्ज़ाम के लिए इम्पॉर्टेंट होंगे और साथ-साथ और भी अदर एग्ज़ाम के लिए भी इम्पॉर्टेंट होंगे। तो आप लोग जो है इस क्लास को लास्ट तक देखिएगा और अभी तक आप लोग हमारे चैनल को Subscribe नहीं किए तो प्लीज़ Subscribe कर दीजिएगा और क्लास अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। ठीक, कल जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए जो है इम्पॉर्टेंट हो सकता है, तो आप लोग जो है जो फार्मूला बताएंगे उसको भी अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा, क्योंकि फार्मूला बेसिस पर जो है आपका क्वेश्चन बनेगा। क्वेश्चन भी आप लोग कराएंगे और आपको कॉन्सेप्ट भी कराएंगे। तो प्लीज़ आप लोग क्लास में लास्ट तक बने रहिएगा, प्लीज़ क्लास को छोड़कर मत जाइएगा, क्लास को पूरा देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाला है। सबसे पहले जो है हम लोग जो है बात कर लेते हैं कि त्रिभुज क्या है। तो आप लोग को मालूम है कि त्रिभुज क्या होता है, जो तीनों भुजाओं से घिरी हुई आकृति होती है। इस तरह का आपको दिखाई दे रहा है कि तीनों भुजाओं से घिरी हुई आकृति को क्या कहते हैं हम लोग, त्रिभुज कहते हैं। और इन तीनों का योग क्या होता है, सिक्स एक सौ अस्सी डिग्री होता है, यानी कि एक एंगल जो है साठ डिग्री का होगा और तीनों जो है मिलाकर कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा। ठीक, तो त्रिभुज आप लोग को ऐसे मालूम चल गया, हम लोग उतना नहीं पढ़ेंगे लेकिन जो भी इम्पोर्टेंट होगा आप लोग को बताएंगे। आगे चलते हैं, इसके फार्मूला के बारे में बात कर लेते हैं कि फार्मूला क्या है। फार्मूला देखिए त्रिभुज का क्या होता है। त्रिभुज का अगर आपको जो है, ए, मतलब क्वेश्चन आपको कराएंगे तो आप लोग को मालूम चल जाएगा। सबसे पहले हम लोग जो है फार्मूला ये सब देख लेते हैं, फिर इसके बाद जो है हम लोग क्वेश्चन भी करेंगे। तो क्वेश्चन जो है आपको करना है, छोड़ के जाना नहीं है क्वेश्चन वाली, अभी थोड़ी देर में हो गई, ये कॉन्सेप्ट हम लोग पढ़ लेंगे, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग त्रिभुज पर लेके तीनों भुजाओं से घिरी हुई क्षेत्र, तीनों भुजाओं से जो घिरी हुई भुजा होती है उसको क्या कहते हैं, त्रिभुज कहते हैं। जैसा कि आप लोग को दिखाई दे रहा है कि ये तीन भुजा है, ये हमारा बी, बीच वाला जो है हमारा हाइट है जो एच से डिनोट किया गया है, और ये नीचे जो है हमारा बेस है। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है, वन बाई टू आधार गुने ऊंचाई, यानी one by two base into height होता है त्रिभुज का क्षेत्रफल। अब आगे चलते हैं, हम लोग त्रिभुज का क्षेत्रफल देख लिए क्या होता है, वन बाई टू आधार गुने ऊंचाई, यानी कि one by two base into height. जब आपको त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना होगा तो यही फॉर्मूला का हम लोग यूज करेंगे। फिर आगे क्या है, विषमबाहु त्रिभुज, जिसको इंग्लिश से बोलते हैं स्केलन ट्रायंगल। वह त्रिभुज जिसके तीनों भुजाओं अलग अलग हो, यानी कि उसको विषमबाहु त्रिभुज कहते हैं। तीनों भुजाएं जो है वो अलग अलग होती है, जैसे कि ये देखिए, ये इसका ये अलग है और ये अलग है, ये अलग है, यानी कि तीनों भुजाओं जो इसकी अलग अलग हो, माप अलग अलग हो, तो उसको क्या बोलेंगे, विषमबाहु त्रिभुज। विषमबाहु त्रिभुज का फॉर्मूला क्या होता है, विषमबाहु त्रिभुज का फॉर्मूला क्या होता है देख लेते हैं। अगर आपको क्षेत्रफल निकालना हो विषमबाहु त्रिभुज का तो आपको जो है इस फॉर्मूला का यूज करना होगा। क्वेश्चन में आपको दिया होगा, सब समझ में आ जाएगा जब क्वेश्चन कराएंगे। तो अभी हम लोग फार्मूला देख लेते हैं। क्षेत्रफल होता है विषमबाहु त्रिभुज का under root S into S minus A into S minus B into S minus C. अगर एस आपको निकाल, पहले आपको एस निकालना हो तो एस का फॉर्मूला क्या होता है, एस बराबर A plus B plus C by two होता है। यह हमारा अगर आपको A plus B plus C दिया हो तो हमको ए बी सी ये तीनों दिया हो तो आपको जो है इस फार्मूला का यूज करना है। और अगर आधार दिया हो यानी कि बेस दिया हो और ऊंचाई दिया हो तो हम लोग त्रिभुज का जो क्षेत्रफल निकालेंगे वो इस फार्मूला से निकालेंगे। और त्रिभुज का परिमाप क्या होता है, A plus B plus C. ठीक, मान लीजिए कि आपको ए दे दिया पाँच, बी दे दिया दो और सी दे दिया एक। ठीक, तो ये तीनों अलग अलग है कि नहीं, ए भी अलग है, बी भी अलग है, सी भी अलग है। हम लोग विषमबाहु त्रिभुज में क्या पढ़े हैं कि जी तीनों भुजा जो है अलग अलग माप की हो, यानी कि एक भुजा पाँच हो गया, एक भुजा दो हो गया, एक हो, एक भुजा एक हो गया। कह दिया आपको कि परिमाप निकालना है तो इन तीनों को जोड़ देंगे, पाँच दो सात एक आठ, तो ये हो जाएगा त्रिभुज का विषमबाहु त्रिभुज का परिमाप। और आपको क्षेत्रफल निकालना होता तो आपको ए दे दिएगा पाँच, बी दे दिया दो और सी दे दिया ती एक, तो आपको जो है ये वाला फॉर्मूला का यूज करना है। आपको एस निकालना है, पाँच प्लस दो प्लस एक आठ हो जाएगा, बटा दो चार, फिर उसके बाद वहाँ पुट कर देंगे तो इस निकल जाएगा। अगर आपको जो है केवल दे दिया आधार और ऊंचाई यानी कि बेस और हाइट केवल दे दिया, मान लीजिए कि आपको बता देते हैं, आपको क्वेश्चन में दे दिया कि पाँच आपका जो है बेस है यानी कि आधार है और इसका छः जो है ये ऊंचाई है, तो one by two B into H, one by two B into H और हाइट हम लोग कितना दिए छः, इसको काट देंगे तो आ जाएगा। हम आप लोग को क्वेश्चन आगे बताएंगे तो सब समझ में आ जाएगा। अभी आप लोग जो है फार्मूला को याद करते जाइए। हम लोग त्रिभुज का देख लिए, विषमबाहु त्रिभुज का, आप आगे चलते हैं। समकोण त्रिभुज देखिए, समकोण त्रिभुज राइट एंगल ट्रायंगल जिसको हिंदी में इंग्लिश में बोलते हैं और हिंदी में समकोण त्रिभुज बोलते हैं। वह त्रिभुज जिसमें एक कोण समकोण अर्थात 90 डिग्री का होता है उसे समकोण त्रिभुज कहते हैं। इसका फॉर्मूला आप लोग देख लीजिए, इसमें भी हम लोग जो है उसी फार्मूला का यूज करेंगे। जो क्षेत्रफल निकालने के लिए समकोण त्रिभुज का अगर क्षेत्रफल आपको निकालने के लिए बोलेगा, आधार आपको दे दिया रहेगा और लंब दे दिया रहेगा, यानी कि ऊंचाई या लंब दोनों एक ही होता है, यानी कि हिंदी इंग्लिश में बोलते हैं परपेंडिकुलर, या फिर लंब बोलो या फिर हिंदी में हो गया लंब और इंग्लिश में परपेंडिकुलर, और बेस हो गया आधार। आपको दे देगा आधार दे देगा या फिर बेस दे देगा, इन दोनों को दे देगा और आपको क्षेत्रफल निकालना होगा। ठीक, अगर आधार और लंब दिया होगा तब हमको इस फार्मूला का यूज करेंगे समकोण त्रिभुज के लिए या फिर किसी भी त्रिभुज के फार्मूला के लिए। परिमाप क्या होता है, H plus B plus H plus P plus B, यानी कि height plus perpendicular plus base, ऊंचाई प्लस लंब प्लस आधार, इन तीनों को जोड़ेंगे तो हम लोग का परिमाप निकल जाएगा। तो और अगर आपको हाइट निकालना हो यानी कि आपको परपेंडिकुलर और बेस दे दिया यानी कि लंब और आधार दे दिया और आपको हाइपोटेनस निकालना हो यानी कि कर्ण निकालना हो तो आपको ये फार्मूला का यूज करना है, एच स्क्वायर बराबर P square plus B square. यानी कि आपको अगर हाइट पूछ रहा हो और आपको हाइट पूछ रहा हो और आपको परपेंडिकुलर और बेस यानी कि लंब और कर्ण दे दिया है तो आपको जो है यहाँ पर पुट कर देना होगा। मान लीजिए कि परपेंडिकुलर एक दे दिया और ये बेस दो दो दे दिया तो दो का स्क्वायर एक का स्क्वायर दोनों को जोड़ के आपको जो है हाइट निकल जाएगा। जैसा कि आप लोग को यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा कि हम लोग परपेंडिकुलर किसको बोलते हैं, ये स-, ये वाली जो सब जो 90 डिग्री होता है उसको क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर बोलते हैं, यानी कि लंब बोलते हैं ये वाले। और इस साइड जो ये वाला होता है ये इसको हाइपोटेनस बोलते हैं, यानी कि 90 डिग्री के सामने वाली जो भुजा होती है उसको क्या बोलते हैं, हाइपोटेनस बोलते हैं। और नीचे वाला हो गया बेस हो गया। सबसे लंबी भुजा होती है समकोण त्रिभुज में हाइपोटेनस यानी कि लंब होती है। हिंदी में इसको लंब बोलते हैं और इंग्लिश में हाइपोटेनस बोलते हैं। ए, हिंदी में आपको कर्ण बोलते हैं, हाइपोटेनस को कर्ण बोलते हैं, परपेंडिकुलर को लंब बोला जाता है। ठीक, आपको समकोण त्रिभुज भी समझ में आ गया। आप चलते हैं आगे, समद्विबाहु त्रिभुज देखिए क्या होता है। आपको समद्विबाहु त्रिभुज इसको इंग्लिश में बोलते हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल। इसको आपको जब समद्विबाहु त्रिभुज पढ़े तो आपको समझ में आ रहा होगा कि ये क्या है। वह त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं तथा दो कोण समान हो, यानी कि इसमें क्या हो, दो भुजा देख रहे हैं आप लोग, ये और ये जो है ये, ये वाला आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये वाला और ये वाला, ये दोनों भुजा क्या है, अ, मतलब सेम है, लेकिन ये वाला जो हमारा साइड है नीचे वाला जो बी से डिनोट किया गया है जिस साइड को, वो क्या है, अलग है। तो यानी कि जिसकी दो साइड यानी कि दो भुजा जो है वो अगर सेम हो बराबर तो समद्विबाहु त्रिभुज कहते हैं, जिसको आइसोसेलेस ट्रायंगल इंग्लिश में बोला जाता है। इसका क्षेत्रफल के बारे में बात कर लेते हैं। इसका भी क्षेत्रफल हम लोग जो फॉर्मूला हम लोग पीछे पढ़े थे वही है, लेकिन ये इसका है S minus A under root S into S minus B, जहाँ एस बराबर A plus B, A plus B by two है। परिमाप निकालना हो यानी कि पेरीमीटर निकालना हो तो टू ए प्लस बी, ठीक, टू ए प्लस बी, यानी कि देखिए ए ए प्लस बी, आपको बताया कि समद्विबाहु त्रिभुज यानी आइसोसेलेस ट्रायंगल्स में दो साइड यानी कि टू साइड क्या होती है, इक्वल होती है, यानी कि आपको ए ए जो है वो इक्वल होगा, यानी कि मान लीजिए कि एक साइड भी दे दिया तो आपको दोनों साइड इक्वल होगा, तो आपको वो पुट कर देना है। और बी मान लीजिए कि आपको पेरीमीटर यानी कि परिमाप निकालना है समद्विबाहु त्रिभुज का, ठीक, तो आपको जो है ए दे दिया कितना, एक, और बी दे दिया है आपको दो, ठीक, दे दिया कि नहीं। तो आप लोग जानते हैं कि दो साइड क्या होता है, बराबर होता है। हम लोग देखें कि देखिए यहाँ पर ये और ये साइड बराबर है, ये और ये साइड बराबर है, तो अगर इ-, अगर इसका मतलब एक दे दिया है तो ये भी ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो और इसका दो है, तो आप लोग समझ जाइए कि अगर पेरीमीटर निकालना हो तो हम लोग तीनों भुजाओं को जोड़ देंगे, एक प्लस एक प्लस दो यानी कि चार हो जाएगा हमारा समद्विबाहु त्रिभुज का पेरीमीटर निकल गया। हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको जो है समझ में आ जाएगा। तो आप लोग को कोई प्रॉब्लम, कोई समझने में और कोई प्रॉब्लम है तो जल्दी से जल्दी कमेंट करके आप लोग बताइए। तो समबाहु त्रिभुज के बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं, जिसको इंग्लिश में कहते हैं कहते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल। वह त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं समान लंबाई की हो उसे समबाहु त्रिभुज कहलाता है। यानी कि तीनों जो भुजाएं होगा, जो तीनों साइड तीनों साइड होगा, जैसे कि दिखाई दे रहा होगा कि ये वाला और ये वाला, ये वाला, तीनों जो है आपका इक्वल है और बीच में हमारा जो लाइन है वो हमारा हाइट है, यानी कि ऊंचाई है। इसका फॉर्मूला देख लेते हैं। अगर आपको समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना हो, है एरिया निकालना हो, तो under root three by four into A square. और अगर हाइट हाइट आपको निकालना हो तो under root three by two by three under root three by two into A. और आपका परिमाप निकालना है, यानी पेरीमीटर निकालना है तो थ्री इंटू ए। तो समबाहु त्रिभुज के बारे में आप लोग को सब फार्मूला ये सब याद कर लीजिएगा, आप लोग देख लीजिएगा तो आप लोग को समझ में आ जाएगा क्या है। बस आपको ये सब रिवीजन एक तरह का क्लास है आप लोग का। वर्ग यानी कि इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, स्क्वायर। स्क्वायर वह त्रिभुज, वह चतुर्भुज जिसकी सभी भुजाएं समान हो तथा जिसके सभी कोण 90 डिग्री के हो, वर्ग कहलाता है। अब इसका हम लोग क्षेत्रफल के बारे में बात कर ले तो क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर, यानी कि वर्ग का क्षेत्रफल यानी कि स्क्वायर का एरिया, एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होता है, भुजा स्क्वायर। यानी कि आपको दे देगा कि वर्ग का जो है वो भुजा चार है, यानी कि उसका साइड जो है चार है, यानी कि अगर एक साइड अगर एक साइड अगर चार है तो टोटल साइड ही चार होगा, क्योंकि जो स्क्वायर होता है वर्ग का होता है वो चारों साइड मतलब चारों भुजा क्या होती हैं, बराबर होती हैं, सेम होती है। अगर ये चार होगा तो ये भी चार होगा, ये भी चार होगा तो ये भी चार होगा, यानी कि आपको जो है अगर वर्ग का क्षेत्रफल यानी कि स्क्वायर एरिया ऑफ स्क्वायर अगर आपको दे दिया चार तो आपको चार का स्क्वायर कर देना है और आपका क्षेत्रफल निकल जाएगा, यानी कि सोलह हो जाएगा इसका क्षेत्रफल। ठीक, परिमाप की बात करें तो फोर इंटू भुजा, आपको अगर परिमाप पूछ देगा, पेरीमीटर पूछ देगा कि perimeter of square, perimeter of square तो फोर इंटू ए यानी कि फोर फोर इंटू भुजा यानी कि फोर इंटू साइड, साइड जो आपका दिया होगा उसको आपको पुट कर देना है। विकर्ण आपको निकालना हो, विकर्ण देखिए किसको बोलते हैं, विकर्ण बोलते हैं जैसे देखिए इसके बीच में जो साइड मतलब कॉर्नर कॉर्नर से जो मैच खाता है उसको विकर्ण बोलते हैं। इसमें दो विकर्ण होगा, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर एक ये कॉर्नर से ये मैच होगा, एक ये कॉर्नर से ये होगा, यानी कि आपको विकर्ण दे दिया कि आ, एक एक विकर्ण का इतना इतना सेंटीमीटर है और एक विकर्ण का इतना, तो आपको विकर्ण भी पुट कर देना है ए इंटू अंडर रूट टू, यानी कि एक विकर्ण का जो होगा वो दोनों का होगा, जैसा क्योंकि सभी क्या होती है बराबर होती है, तो विकर्ण बराबर ए इंटू अंडर रूट टू। उसके बाद हम लोग चलते हैं आयत के बारे में यानी रेक्टेंगल के बारे में। वह चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं बराबर तथा प्रत्येक कोण 90 डिग्री का हो आयत कहलाता है। जैसा कि आपको देख रहे हैं इसमें क्या होता है, सम्मुख भुजा बराबर तथा प्रत्येक क्या होती है 90 डिग्री होती है, जिसकी इसकी, इसकी आमने सामने की भुजा क्या होती है बराबर होती है। जैसा कि देखिए इसकी जो लंबाई, लंबाई देख रहे हैं और चौड़ाई, तो इसकी देखिए ये, ये, ये और ये सामने की भुजा बराबर है और ये और ये दोनों भुजा क्या है, बराबर है आयत में। तो अगर आपको इसका क्षेत्रफल निकालना हो, आयत का क्षेत्रफल अगर पूछ दे तो हम लोग क्या करेंगे, आयत का यानी कि एरिया निकालना हो रेक्टेंगल का तो लंबाई गुने चौड़ाई यानी कि लेंथ इंटू ब्रेथ, और इसका पेरीमीटर निकालना हो, परिमाप निकालना हो तो two into, two into L plus B, और विकर्ण निकालना हो तो under root L square plus B square. विकर्ण आप लोग को बता दिए हैं कि यहाँ पर आपको देखिए ये कॉर्नर से ये कॉर्नर होगा एक विकर्ण, और ये कॉर्नर से ये कॉर्नर, यानी कॉर्नर कॉर्नर मैच हुआ, दो विकर्ण इसमें खींचा गया है। तो विकर्ण आप लोग को मालूम चले विकर्ण का फॉर्मूला क्या होता है, under root L square plus B square, परिमाप का two into L plus B, और क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई लेंथ टू ब्रेथ। अब चलते हैं इसके बाद हम लोग आगे क्या है, समांतर चतुर्भुज यानी कि पैरेललोग्राम। पैरेललोग्राम वह चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाएं तथा समांतर समान तथा समांतर होती है, समांतर चतुर्भुज कहलाते हैं। इसकी भी क्या होती है, सम्मुख भुजा जो है बराबर होती है, हमने सामने की भुजा इसमें भी बराबर होती है। वैसे उस डिफिनेशन पर नहीं जाना है, मेन बात है हम लोग फार्मूला याद कर लीजिए अभी, क्योंकि बहुत कम टाइम है और क्वेश्चन आपका जल्दी से जल्दी सॉल्व हो जाए। तो इसमें आपको क्षेत्रफल निकालना होगा समांतर चतुर्भुज का, तो आधार इंटू ऊंचाई, बेस इंटू हाइट, और परिमाप निकालना, पेरीमीटर निकालना two into A plus B. अब आगे चलते हैं, क्या है ये देखिए आपको पैरेललोग्राम का फिगर है। अब आगे क्या है, मेन है आपको फार्मूला याद करना है, जिससे जो है आपको क्वेश्चन जो है सॉल्व करने में दिक्कत। समलंब, समलंब यानी ट्रेपोजिड, वह चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजाओं का एक युग्म समांतर तथा दूसरा युग्म असमांतर, यानी कि ये देखिए ये और ये, ये और ये क्या है, समांतर है, एक दूसरे के पैरेलल है, और, और ये और ये जो है मतलब दूसरा युग्म असमांतर है, यानी कि बराबर नहीं है। तो ये समलंब चतुर्भुज, इसका क्षेत्रफल आपको अगर निकालना हो तो फॉर्मूला क्या होता है, वन बाई टू समांतर भुजाओं का योग गुणे ऊंचाई, यानी one by two into A plus B into H. क्या होता है, A plus B into H. आपको जो है क्वेश्चन अगर हम लोग अभी करेंगे तो आपको सब समझ में आएगा, बस अभी आप लोग जो है फार्मूला को देखते जाइए क्या है नहीं है। अब आगे चलते हैं, आगे क्या है, सम चतुर्भुज रोम्बस, वह चतुर्भुज जिसकी सभी भुजाएं समान लंबाई तथा आमने सामने की भुजा समांतर हो, सम चतुर्भुज कहलाता है। इसका अगर क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल निकालना हो किसका, सम चतुर्भुज का, तो क्षेत्रफल होता है one by two into D one into D two. D one into D two क्या है, देखिए आप लोग, ये आपको जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है, हम आप लोग को बताए थे कि विकर्ण, इसमें भी जो है ये वाला और ये वाला दो आपको जो है डी वन दे देगा और डी टू दे देगा, यानी कि इसका मतलब लंबाई का लंबाई दे देगा, मतलब जो भी वैल्यू होगा वो दे देगा और डी टू का दे देगा। और आपको क्षेत्रफल निकालना हो तो आपको पुट कर देना है क्या, one by two D one जो भी आपको दिया हुआ रहेगा और डी टू दिया हुआ रहेगा, दोनों को इंटू कर देंगे, सॉल्व करेंगे तो आपको क्षेत्रफल निकल जाएगा। परिमाप की बात करें तो फोर इंटू ए होता है, क्या होता है, फोर इंटू ए होता है।
अब आगे चलते हैं वृत्त यानी कि सर्किल। सर्किल सर्किल के बारे में आप लोग तो जानते ही होंगे, तो इसमें हम लोग पढ़ लेते हैं। अगर आपको व्यास निकालना है, डायमीटर निकालना हो अगर सर्किल का, वृत्त का, तो टू इंटू आर होता है। क्षेत्रफल निकालना हो, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. परिधि क्या होता है, पाई टू पाई आर या फिर टू पाई आर, और ये बराबर डी पाई इंटू डी इसलिए लिखा गया है कि जैसा कि आप लोग यहाँ पर आप लोगों को परिधि क्या होता है, वृत्त का परिधि क्या होता है, टू पाई आर. इसको शॉर्ट में जो है हम लोग पाई डी भी लिखते हैं। जैसा कि आपको बता दें कि यहाँ पर आपको तो डी डायमीटर पर है टू आर होता है, यानी कि वृत्त का जो डायमीटर होता है सर्किल का टू आर होता है। अब आपको जो है इसका रेडियस निकालना है, यानी कि त्रिज्या निकालना होता है, आर बराबर क्या होता है, डी बाई टू होता है, आर बराबर डी बाई टू होता है, डायमीटर बाई टू होता है। वही यहाँ पर शॉर्टकट में इसको लिख दिया है, टू पाई आर है, टू पाई आर. यहाँ आर, आर का मतलब क्या होता है, डी बाई आर का मतलब क्या होता है, R by two, R by two का मतलब क्या होता है, डी होता है। इसलिए यहाँ का क्या कर दिया है, पाई डी भी कर दिया है, यानी कि डायरेक्ट आपको शॉर्टकट में बता दिया है। चाप की लंबाई जिसको बोलते हैं, ये वाला आपको जो दिखाई दे रहा है ये, इसको, इसकी लंबाई क्या होती है, pi r theta by one eighty degree. ठीक, त्रिज्यखंड, त्रिज्यखंड जो ये वाला है आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर देख लीजिए ये वाला, इसकी आपको लंबाई पूछे, इसका क्षेत्रफल पूछे, A O B, O A B, O A B, इसका अगर यहाँ से यहाँ तक के आपको क्षेत्रफल अगर पूछे त्रिज्यखंड का, तो आपको जो जो फार्मूला वो होता है pi r square theta by three sixty degree. अब इसके बाद आगे चलते हैं घनाभ में, यानी कि कुबाइड। कुबाइड आपको दिखाई दे रहा है कि किस तरह का होता है, या इसमें जो है छः छः आयतों का, यानी कि इसमें क्या बोलते हैं उसको, छः छः आयतों से जो है आयत का यानी रेक्टेंगल से ये बना होता है। अब इसमें जो हम लोग घनाभ का आयतन देख लेते हैं, फिर विकर्ण देख लेंगे, पृष्ठीय क्षेत्रफल और घनाभ का पासा मतलब संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल और पृष्ठीय क्षेत्रफल। ये सब फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे जो है आपके क्वेश्चन सॉल्व होंगे। तो घनाभ का आयतन क्या होता है, यानी क्यूबॉइड का वॉल्यूम बोल रहे हैं, L into B into H होता है। घनाभ का विकर्ण होता है under root L square plus B square plus H square. कुछ नहीं करना है आपको, क्वेश्चन में वैल्यू दिया होगा, लंबाई दिया होगा, चौड़ाई दिया होगा और ऊंचाई दिया होगा, नहीं लेंथ ब्रेथ और हाइट दिया होगा, और आपको घनाभ का जो है वो आयतन को निकालना पड़ेगा, यानी कि क्यूबॉइड का वॉल्यूम को निकालना है। आगे क्या है, घनाभ का पासा और पृष्ठीय क्षेत्र यानी कि संपूर्ण, यानी कि पूरा पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको निकालना है। तो two into L plus B into Two into L plus B into H होता है घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, two into L B plus B H plus L H. तो आप लोग को घनाभ का जितने फार्मूला ये सब आप लोग देख लीजिएगा और आपके जो क्वेश्चन होंगे उसमें सॉल्व करने में प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि ये जो चैप्टर है ना ये टोटल फार्मूला बेस है, कुछ नहीं है इसमें। आपको आगे क्वेश्चन अभी कराएंगे ना, जस्ट कराएंगे, इसके बाद अभी थोड़ी देर में देखिए कराएंगे तो आप लोग को मान चला। आगे हम चलते हैं, देखिए क्यूब में, क्यूब का सबका फार्मूला क्या होता है देख लेते हैं। देखिए घन की प्रत्येक भुजा यानी कि क्या होती है, बराबर होती है। तो अगर घन का आयतन पूछे, क्यूब का वॉल्यूम, तब क्या होता है, भुजा क्यूब यानी कि ए क्यूब, और घन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछे तो फोर इंटू भुजा स्क्वायर यानी कि ए स्क्वायर, और घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछे, पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछे तो आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना है सिक्स इंटू ए स्क्वायर। और घन का विकर्ण की बात करें, इसका फॉर्मूला क्या होता है, भुजा इंटू अंडर रूट थ्री यानी कि A into under root three, ये हमारा होता है घन का विकर्ण का फॉर्मूला होता है। अब आगे चलते हैं, क्या है आगे हमारा बेलन यानी कि जो बेलन से रिलेटेड जो होते हैं क्वेश्चन और आपको आपके क्वेश्चन जो सॉल्व होंगे और इसका फार्मूला क्या होता है उन सभी के बारे में हम लोग बात करते हैं। देखिए बेलन का आयतन क्या होता है, pi R square into H, और बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, टू पाई आर एच, ठीक। और बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, two pi two pi R H plus two pi R square. इसको याद नहीं करना है बल्कि आपको जो है इसको याद करना है। देखिए ध्यान से, two pi R into H plus R, यही जो है बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसको ही हम लोग क्वेश्चन में यूज करेंगे। आगे चलते हैं, बेलन हो गया, हम लोग चलते हैं जिसको सिलेंडर बोलते हैं। अब चलते हैं शंकु में, जिसको कोन बोलेंगे। कोन का शंकु का आयतन क्या होता है, one by three pi R square H. ये सब अभी हम आपको जो इतने जल्दी जल्दी इसलिए बता रहे हैं क्योंकि आगे जो है हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये सब केवल फार्मूला है, आप लोग फार्मूला केवल याद कीजिएगा। शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल पाई आर एल और शंकु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल pi R into L plus R. तो हम लोग शंकु का भी पढ़ लिए। अब आगे चलते हैं, किसका पढ़ेंगे, गोला का, जिसको स्पेयर बोलते हैं इंग्लिश में। गोले का आयतन क्या होता है, four by three pi R square, और गोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक। देखिए आपको अगर गोले का आयतन के बारे में बात करें तो देखिए हम आपको यहीं पर एक क्वेश्चन बता देते हैं, क्योंकि गोला से रिलेटेड क्वेश्चन आपको नहीं मिल सकता है आगे। तो गोले का आपसे बता दें, देखिए अगर आपको क्वेश्चन में दिया हो रहेगा, आपको जो है क्वेश्चन में दे दिया रहेगा कि त्रिज्या यानी कि आर जो यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर आर जो है ये त्रिज्या यानी इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, रेडियस बोलते हैं, और हिंदी में इसको त्रिज्या बोलते हैं। अगर आपको जो है क्वेश्चन में आर कितना दे देगा, आर दे देगा, मान लीजिए कि दो दे दिया, मान लीजिए चलते हैं, ठीक, दो दे दिया, और आपको जो है गोले का आयतन निकालना है। तो आप गोले का आयतन हम लोग क्या पढ़े, formula four by three pi R, pi R square, pi R square, pi R cube, sorry pi R cube, four by three पाई आर क्यू, ठीक। और रेडियस आपको क्वेश्चन में दे दिया है कितना, दो, तो हमको यहाँ पुट कर देना है four by three pi into R. R के जगह हम लोग टू का यूज करेंगे, टू का पावर थ्री हो जाएगा, ठीक। अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। हम लोग पाई के जगह जो है कितना मान का यूज करेंगे, बाईस बटा सात का यूज करेंगे, यानी कि फोर बाई थ्री इंटू बाईस बटा सात इंटू आठ। अब आप लोग इसको सॉल्व कीजिएगा तो गोले का आयतन आ जाएगा। आगे चलते हैं हम लोग, आगे क्या है, अर्धगोला। मान लीजिए कि आपको इससे क्वेश्चन नहीं मिले तो आपको डायरेक्ट फार्मूला भी एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक। तो देखिए आपको अर्धगोले का आयतन क्या है, अर्धगोले का आयतन है, अर्धगोले का आयतन क्या होता है, two by three pi R cube. अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल होता है टू पाई आर स्क्वायर. अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. अब आपको इससे भी एक आध क्वेश्चन एग्जाम्पल के तौर पर बता, बता देते हैं। देखिए आपको वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल पूछेगा, सिंपल इसमें आपको केवल आर दिया हुआ रहेगा, यानी कि त्रिज्या आपको दिया हुआ रहेगा, यानी कि आर बराबर मान लीजिए कि तीन दे दिया है, तो आपको पुट करना है टू पाई आर स्क्वायर का फार्मूला पर आपको दे देगा कि अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालिए, अगर रेडियस यानी कि त्रिज्या तीन दिया हुआ तो आपको यहाँ पर पुट कर देना है टू पाई आर स्क्वायर के फार्मूला पर, क्योंकि इसका फार्मूला ये होता है। तो टू इंटू बाईस बटा सात इंटू थ्री का स्क्वायर, तो थ्री का स्क्वायर तीन तिहाई नौ हो जाएगा। तो हम आप लोग को अब यहाँ पर सॉल्व करके लीजिएगा तो आपको आंसर आ जाएगा। अब चलते हैं हम लोग जो है इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन पढ़ेंगे, आगे क्वेश्चन अभी करेंगे। अभी आप लोग क्लास छोड़कर मत जाइएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको क्वेश्चन कराएंगे, तभी आप लोग को समझ में आएगा ये सब। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। अभी हम लोग जो है जितने भी कॉन्सेप्ट पढ़े उनसे रिलेटेड जो है हम लोग क्वेश्चन करेंगे। जितने फार्मूला अभी हम लोग जो पढ़े ना, मान लीजिए जो भी हम पढ़े, कितना आयत का पढ़े, वर्ग का पढ़े, त्रिभुज का पढ़े, समचतुर्भुज का पढ़े, समद्विबाहु त्रिभुज का पढ़े, इन सभी से रिलेटेड जो है हम लोग क्वेश्चन अभी करेंगे। तो देखिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या है कि त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी ऊंचाई 12 सेंटीमीटर और आधार जो है 5 सेंटीमीटर। देखिए अभी अभी हम आप लोग को जो है कॉन्सेप्ट पढ़ाए थे, फार्मूला बताए थे कि अगर जो है आपको त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना हो और ऊंचाई दिया हो, आधार दिया हो, तो आपको कौन सा फार्मूला का यूज करना है, तो आपको जो है फार्मूला का वो यूज करना है, वो है one by two into B into H, यानी कि बी जो है हमारा आधार है और एच हमारा ऊंचाई है। तो यहाँ आप लोग को आधार कितना दिया हुआ है, देखिए आधार दिया हुआ है, आपको अच्छे तरीके से हम बता देते हैं। आपको जो है आधार दिया हुआ है, देखिए वन बाई टू आधार यानी कि बेस दिया हुआ है पाँच सेंटीमीटर और ऊंचाई की बात करें तो वो दिया हुआ है बारह सेंटीमीटर। अब हम आप हम लोग को इसको सॉल्व करना है क्योंकि त्रिभुज का क्षेत्रफल हमको निकालना है। तो यहाँ हम लोग जो है कट करेंगे, दो से छः बार में, ठीक। तो हम लोग टोटल सॉल्व करेंगे तो छः पचे तीस सेंटीमीटर स्क्वायर जो है हमारा आंसर आ जाएगा। यानी कि अगर आप लोग को क्वेश्चन में ऊंचाई दे दिया है और आधार दे दिया है, यानी कि बेस और हाइट दे दिया है, तो आपको जो है one by two into base into height, one by two into आधार गुने ऊंचाई का फॉर्मूला जो है उसको यूज करना है, तो आपको जो है आंसर आ जाएगा। अब आगे चलते हैं, सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या है। सेकंड नंबर क्वेश्चन है कि एक त्रिभुज की भुजाएँ, एक त्रिभुज की भुजाएं पाँच सेंटीमीटर, छः सेंटीमीटर और नौ सेंटीमीटर है, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए आप लोग को हम पीछे बताए थे कि ये आपको किस त्रिभुज का क्वेश्चन लग रहा है, ये है विषमबाहु त्रिभुज, क्योंकि हम आप लोग को बताए थे कि जिसकी तीनों भुजाओं क्या हो बराबर नहीं हो। यहाँ पर आप लोग को एक भुजा दे दिया है पाँच, यानी कि जो अलग है, एक दे दिया है छः और एक दे दिया नौ, यानी कि तीनों अलग अलग है, यानी कि विषमबाहु त्रिभुज त्रिभुज है। तो हम लोग जो है किस फॉर्मूला का यूज करेंगे, आप लोग को बताए थे कि under root S into S minus A, S minus B, S minus C, इस फार्मूला का यूज करेंगे। तो सबसे पहले जो है आप लोग को क्वेश्चन में दे दिया है ए बराबर दे दिया है क्या, ए बराबर दे दिया है पाँच सेंटीमीटर, बी बराबर दे दिया है छः और सी दे दिया है नौ। तो आपको जो है, आपको तो सब ए बी सी दे दिया है, लेकिन एस नहीं मालूम है। तो एस निकालने के लिए हम लोग फार्मूला पढ़े थे, एस बराबर A plus B plus C by two, ये वाला फार्मूला पढ़े थे। अब हम लोग यहाँ पर जो है पुट करेंगे, यहाँ पर हम लोग पुट करेंगे एस बराबर A plus B plus C by two, तो एस बराबर A plus B plus C by two, इसको पुट करेंगे। कितना, पहला है ए का कितना है पाँच है, फिर छः है और नौ है। तो हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, टोटल आ जाएगा आपको छः पाँच ग्यारह, ग्यारह नौ बीस, बीस बाई दो, यानी बीस बटा दो। हम लोग इसको कट करेंगे तो कितना आ जाएगा दस। हम लोग का एस निकल गया। अब हम लोग जो है जो त्रिभुज का क्षेत्रफल हम लोग पढ़े थे फॉर्मूला, उस पर हम लोग पुट कर देंगे। तो चलिए उस पर पुट करते हैं। तो हमारा जो है एस का वैल्यू कितना निकला, दस निकला। तो एस बराबर under root S into S minus A, तो एस कितना है दस इंटू दस माइनस ए कितना है, कितना है पाँच, और फिर एस माइनस बी यानी कि दस माइनस कितना छः, फिर उसके बाद S minus C, S minus C, S minus C, S कितना है दस हम लोग निकाले थे और सी कितना है नौ। अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। इसको अगर टोटल सॉल्व करते हैं, देखिए दस में पहले तो दस में पाँच गया कितना हो जाएगा पाँच हो जाएगा, और दस में छः गया चार हो जाएगा, यानी कि दस गुने पाँच गुने चार गुने दस में नौ जाएगा एक हो जाएगा। ये टोटल क्या है अभी रूट में है, ठीक रूट में है, रूट अभी टूटा नहीं है। अब हम लोग इसको क्या करेंगे, गुना करेंगे। तो दस गुने पाँच कितना हो जाएगा पचास, पचास को चार से करेंगे गुना कितना हो जाएगा अंडर रूट दो सौ, अंडर रूट दो सौ इसका आया। अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, अंडर रूट दो सौ का सॉल्व करेंगे तो हम लोग का कितना आ जाएगा, टेन रूट टू। क्या आएगा, ten root two, ten root two जो है हमारा आ गया। तो यही हमारा जो है त्रिभुज का क्षेत्रफल हो गया, टेन रूट टू जो है हमारा त्रिभुज का क्षेत्रफल हो गया। तो आप लोगों को समझ में सबसे पहले हम लोग एस निकालें, फिर उसके बाद जो ए बी सी दिया हुआ था उसको हम लोग पुट कर दिए तो हम लोग का आंसर आ गया। अब चलते हैं second number, third number, second हम लोग कर लिए। अभी जो हम लोग पढ़े हैं कि त्रिभुज का हम लोग क्षेत्रफल पढ़े हैं। अब आगे क्या है क्वेश्चन देखिए कि त्रिभुज, एक त्रिभुज की भुजा क्रमशः दो सेंट दो मीटर है, दो सेंटीमीटर, सात सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर। त्रिभुज का परिमाप ज्ञात किया। यहाँ पर भी जो है विषमबाहु त्रिभुज का जो है हम लोग फॉर्मूला का यूज करेंगे, क्योंकि जो है आपको यहाँ पर दिया हुआ क्या कि अलग-अलग सबका जो वैल्यू है सब अलग अलग है, क्योंकि सबका साइड अलग अलग होता है विषमबाहु त्रिभुज में, तो इसलिए ये दिया गया है। तो ये क्या है विषमबाहु त्रिभुज। तो विषमबाहु त्रिभुज का हम लोग फार्मूला क्या पढ़ रहे थे परिमाप निकालने के लिए, A plus B plus C. तो हम लोग जो है ए कितना दिया हुआ है, दो दिया हुआ है, बी कितना दिया हुआ है सात सेंटीमीटर और सी दिया हुआ है हमारा कितना पाँच सेंटीमीटर। और टोटल को जोड़ेंगे तो आप लोग जल्दी से कमेंट करके बताइए तो कितना हो जाएगा। देखिए सात, सात चार, सात पाँच बारह, बारह दो। ये वाला क्वेश्चन आप लोग को समझ में आई है कि त्रिभुज का परिमाप किस तरह से ज्ञात होगा। आप लोग को फॉर्मूला बता दिए थे कि विषमबाहु त्रिभुज का जो परिमाप निकालना है उसका होगा A plus B plus C, A plus B plus C और टोटल को जोड़ देंगे सात और पाँच और दो, तो आपको त्रिभुज का परिमाप निकल जाएगा। अब आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन में। तो समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक भुजा जो है चार सेंटीमीटर लंबी हो तो इस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना होगा। तो आप लोग को जो है समबाहु त्रिभुज का जो है हम लोग फार्मूला बता दिए, तो ये देखिए किस तरह से इसका क्वेश्चन सॉल्व होगा। तो आपको समबाहु त्रिभुज का जो है हम लोग आपको बता दिए थे कि त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है। तो आपको बताए थे कि under root three by four into A square यानी कि भुजा स्क्वायर। तो आपको जो है यहाँ भुजा कितना दे दिया हुआ है चार सेंटीमीटर, तो under root three by four into यहाँ आपको भुजा की जगह चार का स्क्वायर कर देना है, तो under root three by four, under root three by four into यहाँ पर सोलह हो जाएगा और एक और एक कट जाएगा, तो यानी कि चार, यानी कि फोर रूट थ्री हमारा जो है इसका आंसर आ जाएगा। अब चलते हैं आगे हमारा क्वेश्चन क्या है। आगे जो हमारा क्वेश्चन है कि एक समकोण त्रिभुज का कर्ण यानी कि आपको जो है क्या हाइपोटेन पर हाइपोटेनस आपको दे दिया है दस सेंटीमीटर और आधार दे दिया है आठ सेंटीमीटर। हम लोग इसको सॉल्व करते हैं क्या होगा। देखिए आपको हम लोग फार्मूला बताए थे कि कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस ऊंचाई स्क्वायर, और हमारा कर्ण दे दिया है कितना दस सेंटीमीटर। तो हम लोग करेंगे कर्ण स्क्वायर यानी कि एच स्क्वायर बराबर P square plus B square, ये हम लोग पढ़े थे, हम लोग अभी आप लोग को बताए थे। तो यहाँ हम लोग पुट करेंगे एच दे दिया यानी कि एच को हम लोग कर्ण बोलते हैं यानी कि हाइपोटेनस, हिंदी में बोलते हैं हम लोग कर्ण, इंग्लिश में हाइपोटेनस बोलते हैं। तो टेन का स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर, पी स्क्वायर जो है हमारा नहीं दिया हुआ है, तो पी स्क्वायर हमारा आ, नहीं दिया हुआ है, H square plus P square plus B square. हम लोग का क्या दिया हुआ है, पी हमारा नहीं दिया हुआ है और जो क्या आधार दिया वो आठ का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। तो हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, टोटल आप लोग सॉल्व कीजिएगा, दस का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा और पी प्लस यहाँ सिक्सटी फोर हो जाएगा। तो सौ बराबर सिक्सटी फोर, हम लोग इसको सौ को इधर लाएंगे, सिक्सटी फोर हो जाएगा बराबर पी स्क्वायर। हम लोग इसको अगर सॉल्व टोटल सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, अंडर रूट थर्टी सिक्स हो जाएगा और अंडर रूट थर्टी सिक्स का कितना हो जाएगा सॉल्व करेंगे तो छः सेंटीमीटर हमारा जो है ऊंचाई यानी कि पी लंब हमारा आ गया। अब जो हम लोग इसका परिमाप ज्ञात करेंगे तो हम लोग त्रिभुज का परिमाप पढ़े थे, समकोण त्रिभुज का क्या होता है, H plus P plus B, यानी कि हाइट और जो लंब और आधार, इन तीनों को जोड़ना पड़ेगा। तो हमारा जो कर्ण दिया हुआ था वो दिया हुआ था और आधार भी दिया था। हम लोग अभी जो है किसका निकालें, हम लोग ऊंचाई भी निकालनी है, तो तीनों को जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, दस प्लस आठ प्लस छः, छः हमारा जो अभी ऊंचाई निकला, तो टोटल को जोड़ेंगे तो हमारा चौबीस सेंटीमीटर आंसर आ जाएगा। तो आप लोग को समझ में आ गया। अब चलते हैं आगे। आगे हमारा क्या है, थोड़ा साउंड में अगर थोड़ा प्रॉब्लम हो तो उसके लिए सॉरी, सही कर लेते हैं। अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं ना है साउंड में। साउंड में साउंड में कभी-कभी थोड़ा प्रॉब्लम हो जाती है, तो उसके लिए अगर कोई प्रॉब्लम हो तो सॉरी। आगे चलते हैं हमारा अभी एक और भी क्वेश्चन है, अभी देख लीजिए, दो तीन क्वेश्चन चार क्वेश्चन अभी और हैं। आप लोग को अभी अच्छे से क्लास में बने रहिएगा, ठीक। क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो एक वर्ग का परिमाप सौ मीटर है और उस वर्गों के विकर्ण की लंबाई छूट गया क्या क्वेश्चन, समकोण त्रिभुज पढ़े नहीं। एक वर्ग का परिमाप कितना है, सौ मीटर है और उस वर्ग के विकर्ण की लंबाई कितनी होगी। विकर्ण आपको निकालना है, किसका, वर्ग का विकर्ण निकालना है। हम आप लोग को अभी पीछे बताए थे कि जितने भी अभी फॉर्मूला बता रहे हैं सबसे क्वेश्चन होगा। तो एक वर्ग का परिमाप कितना है, सौ मीटर है, कितना है, सौ मीटर है, और विकर्ण आपको निकालना है। तो देखिए क्या हुआ, वर्ग का परिमाप कितना है, आपको सौ मीटर दे दिया है और वह, और तो सबसे पहले आपको जो है भुजा निकालना पड़ेगा, क्योंकि आपको जो है विकर्ण विकर्ण निकालने के लिए जो है भुजा की ज़रूरत पड़ती है विकर्ण निकालने के लिए। तो हम लोग भुजा निकालने के लिए हम लोग वर्ग का परिमाप वह भुजा वाला फार्मूला का यूज करेंगे, ठीक। तो क्या होता है, जो वर्ग का जो परिमाप, जो वर्ग का परिमाप क्या हमको दिया गया, तो वर्ग का परिमाप कितना दिया गया, सौ मीटर। और वर्ग का परिमाप कितना होता है, चार गुने भुजा होता है, चार गुने भुजा होता है कि नहीं। तो हमारा जो है परिमाप दे दिया है और ये लेकिन भुजा नहीं दिया हुआ है, तो सौ बराबर यहाँ पर इसको क्या करेंगे, चार को जो है चार हमारा इधर आ जाएगा, बटा में नीचे आ जाएगा और ये हमारा ए हो जाएगा। तो इसको हम लोग कट करेंगे तो पच्चीस आ जाएगा हमारा भुजा। तो आप लोग को भुजा यानी कि साइड आप लोग को मिल गया। अब हम लोग चलते हैं विकर्ण की ओर। विकर्ण किस तरह से निकलेगा, हम लोग को भुजा विकर्ण निकालने के लिए हम लोग को साइड की जरूरत पड़ती है, साइड हम लोग निकाल लिए। तो वर्ग का विकर्ण क्या होता है, ए इंटू अंडर रूट टू। तो हम लोग जो साइड निकाले वो कितना था अभी, पच्चीस। तो पच्चीस, पच्चीस इंटू अंडर रूट टू, यही हमारा जो है हमारा वर्ग की विकर्ण की लंबाई निकल गई। अब चलते हैं आगे क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन क्या है कि आयत की लंबाई और चौड़ाई दस मीटर व पाँच मीटर है, तो उस आयत का क्षेत्रफल कितना होगा। ठीक, आयत का जो है क्षेत्रफल निकालने के लिए आपको जो है हम लोग फार्मूला बता दिए थे कि आयत का क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या होता है फार्मूला, लंबाई गुने चौड़ाई। आपको लंबाई कितने दे दिया है, दस दे दिया है, लंबाई कितना दे दिया है आपको दस दे दिया है, और चौड़ाई दे दिया है पाँच दे दिया है, यानी कि दोनों को गुना करेंगे कितना हो जाएगा पचास सेंटीमीटर स्क्वायर आप लोग को निकल गया। क्योंकि आयत का क्षेत्रफल हमारा पढ़े थे एल इंटू बी, एल दे दिया था दस दे दिया है और बी दे दिया है हमारा चौड़ाई दे दिया है पाँच, तो, तो दोनों को इंटू करेंगे तो पचास सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर आ जाएगा। अब चलते आगे क्वेश्चन। आगे क्वेश्चन क्या है कि यदि समलंब की समांतर चतुर्भुज चार मीटर है तथा दस मीटर है और उनके बीच की दूरी दो मीटर है तो उसका क्षेत्रफल आपको निकालना है। तो हम लोग समलंब चतुर्भुज के बारे में जो है हम लोग पढ़े थे कि क्या होता है, देखिए आप लोग को बता देते हैं। समलंब चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल हम लोग पढ़े थे one by two into A A plus B into H पढ़े थे। तो सबसे पहले तो आपको समलंब चतुर्भुज का सबसे पहले हम लोग सब लिख लेते हैं क्या क्या इसमें दिया गया है। तो आप लोग को जो है भुजा कितना दिया गया है, भुजा दिया हुआ है आपको यानी कि ए दिया हुआ है, ए दिया हुआ है आपको चार मीटर और बी दिया हुआ है दस मीटर, और उसके बीच की दूरी जो है आपको कितना दे दिया है, यानी कि हाइट दे दी है आपको आठ, यानी कि आपको सब मालूम चल गया, ए मालूम चल गया, बी मालूम चल गया और हाइट मालूम चल गया। तो हम लोग जो है फार्मूला पर यूज करेंगे। फार्मूला हम लोग पढ़े थे one by two into A plus B, A plus B कितना हो जाएगा चार प्लस दस, और हाइट कितना हो गया इसमें दो। तो हम लोग इसको सॉल्व करेंगे वन बाई टू इंटू दस और चार चौदह और गुने दो, यानी कि अब इसको हम लोग कट करेंगे तो कट करें तो हमारा चौदह सेंटीमीटर स्क्वायर जो है हमारा आंसर, मीटर स्क्वायर जो है आंसर आ गया। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट नंबर क्या है, फिर उसके बाद जो है वृत्त का हम लोग पढ़ेंगे, एक लास्ट क्वेश्चन होगा। समचतुर्भुज के विकर्ण के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। समचतुर्भुज का विकर्ण क्या होता है, विकर्ण निकालना है आपको। समचतुर्भुज के विकर्ण दस सेंटीमीटर तथा छः सेंटीमीटर, तो इसका परिमाप क्या होगा। तो समचतुर्भुज का आपको परिमाप निकालना है, आपको परिमाप से रिलेटेड जो है फार्मूला हम आपको बता दिए हैं। तो समचतुर्भुज का जो परिमाप क्या होगा इसके बारे में हम आप लोग को बता देते हैं कि फार्मूला हम लोग पढ़े थे परिमाप से जो रिलेटेड, वो क्या था आप लोग देख लीजिए। आप लोग को पीछे आप लोग को याद दोहराना पड़ेगा कि आप लोग जो है क्या पढ़े थे, विकर्ण दिया हुआ है और इसका परिमाप जो है किस तरह से निकलेगा। तो देखिए आप लोग को बता देते हैं। हम लोग जो है सबसे पहले जो है इसका विकर्ण से जो है आपको इसकी भुजा निकालेंगे। तो इसके निकालने के लिए इसका फॉर्मूला क्या होता है हम लोग सबसे पहले देखते हैं। इस समचतुर्भुज की जो भुजा निकालने के लिए वो फॉर्मूला आप लोग यहाँ पर देख लीजिए क्या होगा। One by two under root D one का स्क्वायर प्लस डी टू का स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है समचतुर्भुज के। विकर्ण दिया हुआ है लेकिन भुजा नहीं दिया हुआ, क्योंकि परिमाप निकालने के लिए हमको भुजा की जरूरत पड़ेगी। तो हम लोग जो है विकर्ण निकाल लेते हैं सबसे पहले। तो आप लोग को यहाँ पर one by two, one by two under root दस का स्क्वायर, क्योंकि पहला जो है विकर्ण हमारा दस का स्क्वायर हुआ, दूसरा जो है छः का स्क्वायर। तो वन बाई टू अंडर दस का स्क्वायर कितना हो गया, सौ हो गया, और ये हो जाएगा हमारा छत्तीस। तो हमारा कितना हो गया एक सौ छत्तीस। तो एक सौ छत्तीस बटा दो। अब हम लोग इसको कट करेंगे, एक सौ छत्तीस बटा दो को कितना है एक सौ छत्तीस बटा दो। हम लोग जो है समचतुर्भुज के भुजा निकालें तो कितना आया एक सौ छत्तीस बटा दो आया। अब हम लोग इसको करेंगे कितना हो जाएगा दो छक बारह, और फिर कितना हो जाएगा दो, इसको सॉल्व करेंगे तो दो छः का बारह हो जाएगा एक और आठ बार में आप लोग करिए आठ दूनी सोलह के छः हासिल एक, अच्छे दूनी बारह एक तेरह, तो यानी सिक्सटी एट जो है हमारा इसका आ गया। और हम लोग इसका जो है परिमाप निकालेंगे तो परिमाप का हम लोग फार्मूला क्या रख क्या पढ़े थे, इसका परिमाप का समचतुर्भुज का परिमाप का फार्मूला हम लोग पढ़े थे क्या, फोर इंटू ए, क्या पढ़े थे फोर इंटू ए। अब इसको जो है गुना कर दिया तो आपको समचतुर्भुज का जो है परिमाप आपको निकल जाएगा। ठीक, अब चलते हैं आगे हम लोग वृत्त का एक क्वेश्चन है लास्ट। वृत्त का व्यास आपको दे दिया है अट्ठाईस मीटर और इसका क्षेत्रफल जो है कितना होगा। तो वृत्त का व्यास जो है वो अट्ठाईस मीटर दे दिया है, अब आपको जो है इसका क्षेत्रफल बताना है। तो आपको जो है कितना क्या दे दिया है, डायमीटर दे दिया है कितना अट्ठाईस, और आपको क्षेत्रफल निकालना है। तो सबसे पहले जो है आपको बता दें कि वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, वृत्त का क्षेत्रफल होता है pi R square, pi R square होता है। अब आपको डी दिया हुआ है, आर नहीं दिया, तो हम लोग को आर निकालना पड़ेगा। तो आर जो है हम लोग कैसे निकालेंगे, देखिए आर हम आर निकालने के लिए हम आप लोग को बताए थे कि डी बाई टू होता है, क्या होता है डी बाई टू। तो रेडियस निकालने के लिए डी बाई टू होता है, डायमीटर हमारा अट्ठाईस दे दिया है, तो अट्ठाईस बटा दो करेंगे तो कितना हो जाएगा चौदह हो जाएगा। ठीक, चौदह आ गया हम लोग का क्या रेडियस। अब हम लोग चलते हैं इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। क्षेत्रफल निकालने के लिए pi R square, pi R square, pi R square formula होता है। तो पाई हमारा बाईस बटा सात और जो हमारा निकला रेडियस वो होता है चौदह का स्क्वायर, कितना, चौदह का स्क्वायर। अब आप लोग जो है चौदह इसको अलग अलग कर देते हैं, इससे आपको काटने में जो है आसानी होगी। चौदह गुने चौदह तो सात दूनी चौदह। अब आप लोग जो है इसको टोटल गुना करेंगे, बाईस गुने दो गुने चौदह, तो आप लोग को जो है वृत्त का क्षेत्रफल जो है आपको आ जाएगा। तो आप लोग को जो है इस क्लास का टोटल जितने भी समझाएं आप लोग को समझ में आएगा। मैंने आप लोग को फार्मूला फार्मूला आप लोग जो है अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा तो इस क्लास में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, नहीं इस चैप्टर में प्रॉब्लम होगा। तो आप लोग जो जितने भी फार्मूला पढ़ाए आप लोग सभी को जो है याद कर लीजिए अच्छे तरीके से, जिससे आपको एग्जाम में प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आप अगर आपको ये क्लास अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। और कल के, के एग्ज़ाम के लिए आप लोग के लिए बेस्ट ऑफ लक। आप लोग अच्छे से एग्जाम दीजिए, उसके बाद बताइए कि कैसा आप लोग का एग्जाम गया। तो मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम। और pdf जो आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा।